नमस्ते एवरीवन, VidyaVortex Study में आपका स्वागत है। मेरा नाम है लखनलाल सागर और आज हम लोग बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक के ऊपर डिस्कशन करने जा रहे हैं। वो है कि stopwatch का यूज़ हम कैसे करें कि हम बहुत अच्छे से इफेक्टिव और एफिशिएंट तरीके से लर्निंग अपना जो है कंप्लीट कर पाए। ठीक है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है, हम लोग इग्नोर करते हैं इसे। तो दोस्तों मैं समझाता हूँ आपको कि यूज़ कैसे करना है। बहुत ही बढ़िया तरीके से मैं अपने एक्सपीरियंस के बेस पे आपको समझाऊंगा कि कैसे हमको मतलब कि stopwatch का यूज़ करना है और कैसे अपनी सिटिंग लगानी है। क्योंकि लोग अभी 16 घंटे 18 घंटे सिटिंग लगाए हैं ऐसा बोलते हैं, बट वहाँ इफेक्टिव कितना हुआ उनकी पढ़ाई वो मैटर करती है। इफेक्टिव उनका निकलता है 4 घंटे, 6 घंटे, 8 घंटे। ठीक है, तो 16 घंटे बैठने का क्या फ़ायदा, आप तो टोटल 8 घंटे वेस्ट कर रहे हो। उसको आप यूज़ कर लो कहीं एक्सरसाइज में या फिर पार्क चले जाओ घूमने के लिए, कुछ अच्छी एक्टिविटी कर लो, हेल्दी फूड खा लो। ठीक है, इतना टाइम वेस्ट करने का ज़रूरत नहीं है। एफिशिएंट कैसे लर्निंग करनी है वो हम देखने वाले हैं। तो stopwatch कैसे यूज़ करते हैं अच्छे से समझेंगे। देखिए, सबसे पहले आपको समझना है कि जो मेरे को सिटिंग लगानी है वो 25 मिनट से लेके 30 मिनट्स तक की होगी। ठीक है दोस्तों, ये pomodoro मेथड नहीं है लेकिन उसी के जैसा लगभग कुछ है। तो देखिए 25 मिनट से 30 मिनट तक की मेरी सिटिंग होगी और इस सिटिंग में मैं क्या करूँगा, एकदम इजी है कि इस सिटिंग में मैं stopwatch को चालू करूँगा। आपके मोबाइल में होगा, है ना, वॉल क्लॉक मत यूज़ करिएगा क्योंकि वॉल क्लॉक में आप सिर्फ घंटा काउंट कर सकते हैं। ठीक है, तो वॉल क्लॉक मत यूज़ करिए, अपने फ़ोन में जो मोबाइल में है stopwatch वो यूज़ कर लीजिए। मार्केट से अगर ख़रीदे हैं तो बहुत अच्छी बात है। ठीक है, उसको यूज़ करिए। 25 मिनट का आप सिटिंग लगाइए और उसके बाद फिर उस 25 मिनट में आपको करना क्या है, बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, इसको ध्यान से सुनिएगा। अगर आपके मन में कुछ थॉट आए, अगर आपके मन में कुछ थॉट आए तो आपको अपने stopwatch को जो है पॉज कर देना है। ठीक है, अपने stopwatch को आपको पॉज कर देना है। कुछ थॉट आए तो आपको वॉशरूम जाना है तो आपको stopwatch को पॉज कर देना है। ठीक है, आपका कोई फ्रेंड आ गया तो stopwatch को पॉज कर देना है। अगर आपको कोई बुलाने आ गया या कोई भी Distraction आ गया, ठीक है, एनी काइंड ऑफ डिस्ट्रैक्शंस, तो आपको पॉज कर देना है stopwatch को। और सबसे ज़्यादा आपको जो Distraction मिलेगा वो तो थॉट्स का ही मिलेगा पढ़ाई करने के समय। ठीक है, बुक खोले बैठे आप पढ़ने के लिए तो थॉट्स का जो Distraction है वो सबसे ज़्यादा होता है, तो यही सबसे ज़्यादा आपको Distraction मिलेगा। तो जितने बार आपके मन में थॉट आए आपको अवेयर रहना है। ठीक है, ये 25 से 30 मिनट आपको एकदम तैनात रहना है, अवेयर रहना है कि जैसे ही मेरे मन में थॉट आया मैं इसको पॉज करूँगा अपने stopwatch को। ठीक है, तो मैं इसको पॉज किया तो मेरे को पता चलेगा कि जो 25 मिनट की पढ़ाई थी उसमें मेरा कंसंट्रेशन कितना था, मेरा फोकस कितना बना। ठीक है, और आपको इंपॉर्टेंट काम ये करना है कि ये जो 25 मिनट की पढ़ाई है इसको ट्रैक करना है। किसी डायरी में आप लिख लिए या फिर कहीं नोट्स बना लिए, रिकॉर्ड कर लिए किसी पेपर में, पेज में, कहीं पर भी अपने हिसाब से। ठीक है, कंफर्ट के हिसाब से कि 25 मिनट में मैं कितने देर की पढ़ाई किया।
तो आपको पता चलेगा कि 10 मिनट निकले, 15 मिनट निकले, एक्चुअल study जो है पता चलेगी जब आप ये सब चीज़ों में पॉज करेंगे अपने stopwatch को, ठीक है। आपको डीमोटिवेट नहीं होना है कि मैं 25 मिनट में सिर्फ 15 मिनट पढ़ा या आधे घंटे में सिर्फ 15 मिनट या 10 मिनट निकला। स्टार्टिंग में सबके निकलते हैं, कोई उसमें बड़ी बात है नहीं, ठीक है। तो अब जो हम लर्निंग किए हैं वो लर्निंग जो है कि कितनी एफिशिएंट हुई ये कैसे पता चलेगा, इसको भी तो टेस्ट करना पड़ेगा ना। तो ये टेस्ट करने के लिए आपको क्या करना है कि जो 5 मिनट है ये 25 मिनट की सीटिंग में, उसमें आपको करना है रिवीजन। अब रिवीजन आप कैसे करेंगे कि जो 25 मिनट की पढ़ाई आप किए हैं, आप ब्लैंक पेपर लीजिए और ब्लैंक पेपर में आप लिख दीजिए जो भी पीछे पिछले 25 मिनट पढ़े हैं उसको ब्लैंक पेपर में लिखिए कि आपने क्या-क्या पढ़ा है। अपने माइंड से बुक बंद कर दीजिए पूरी, या क्लासेस देख रहे हैं तो क्लासेस को बंद कर दीजिए, ठीक है। आप सोचिए कि आपके मन में कितना रिटेन किया आपने, उसको लिखिए, ठीक है। तो उसमें आपको समझ में आएगा उस 5 मिनट में जो आपका जो इफेक्टिव जो 5 मिनट रहेगा उसमें आपको समझ में आएगा कि मैं कितना रिटेन कर पाया, मेरी efficiency जो थी वो कितनी थी, तब आप समझ पाएंगे, ठीक है दोस्तों। तो जब आप इस मेथड को कंटिन्यूस ऐसे प्रैक्टिस करते जाएंगे धीरे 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 धीरे, तो आपका जो फोकस है वो कैसा हो जाएगा, Laser Guided Focus हो जाएगा। बचपन में हमने लेज़र वाली जो वो छोटी सी गन आती थी उससे देखा है कि रेड लाइट जो है एकदम फोकस से एक बीम जैसा जाती थी कहीं पर भी, ठीक है, दूर से दूर जाती थी, वो स्कैटर्ड नहीं होती थी। तो हमको अपना फोकस जो है उसी तरीके से एकदम पॉइंटेड बना के रखना है, शार्प बना के रखना है, ठीक है। ये आपको इंपॉर्टेंट है चीज़ ध्यान रखना है आपको मन में कि हमारा जो मेन फोकस है कि हमको फोकस बढ़ाने में फोकस करना है, ठीक है दोस्तों।
Meanwhile.
अगर आप ऐसे पढ़ाई करते हैं और आपने दो घंटे में दो घंटे में ऐसी तीन सीटिंग निकाल ली, ऐसी तीन सीटिंग निकाल ली, तो आप एकदम एफिशिएंट तरीके से पढ़ाई कर रहे हैं, ठीक है। दस-दस मिनट का आपका छोटा-छोटा ब्रेक है बीच में, ठीक है, और तीन सीटिंग आपने आधे-आधे घंटे की निकाल ली है, उसमें 25 मिनट की कंसंट्रेटेड पढ़ाई रहेगी और पाँच-पाँच मिनट का उसमें रिवीजन रहेगा, उसके बाद की बात है ये, ठीक है। तो तीन सीटिंग अगर आप निकालेंगे तो ये छः घंटा जो आप वेस्ट करते हैं ना बैठ के टेबल के ऊपर, ये उससे ज़्यादा इफेक्टिव होंगे, ठीक है। अगर आप कंपेयर करेंगे तो जो प्रोडक्टिविटी रहेगी इसकी बहुत ज़्यादा रहेगी कंपेरेटिवली कि हम टेबल चेयर में बैठे हुए हैं बुक कॉपी खोल के, ठीक है, सुबह से रात हो गई है और हमने बोला कि नहीं मैं आठ घंटे पढ़ लिया, मैं छः घंटे पढ़ लिया, दस घंटे पढ़ लिया, बारह घंटे पढ़ लिया। आप पढ़े नहीं हो, आप सिर्फ बैठे हो, ठीक है। सोलह घंटे अट्ठारह घंटे आपने बैठ के सिर्फ टाइम वेस्ट किया है अपने जीवन का और अपने आप को धोखा दिया है और दूसरों को धोखा दिया है कि मैंने पढ़ाई करने का एक ढोंग किया है करके। तो ये काम हमको नहीं करना है। अपने आप को भी धोखा मत दो, अपने माँ बाप को भी धोखा मत दो, ठीक है। एकदम फोकस के साथ अच्छे से पढ़ाई करो।
जो है प्रोडक्टिविटी, वो काम को प्रोडक्टिविटी तरीके से अच्छे से करिए। दोस्तों ये चीज़ समझना हमारे लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आज की लाइफ जो है सोशल मीडिया के अराउंड सबकी घूम रही है और इतना ज़्यादा डिस्ट्रैक्टेड रहते हैं लोग, ठीक है। शॉर्ट्स हो गया, यूट्यूब शॉर्ट्स हो गया, री-, रील हो गया, इंस्टाग्राम में मतलब बहुत सारी चीज़ें आ गए हैं, ठीक है। तो सब में बिजी इतना रहते हैं कि उनका जो Distraction है बहुत ही ज़्यादा हाइपर लेवल पे बढ़ चुका है, ठीक है। यहाँ पर मैंने एक पॉइंट नहीं लिखा, मोबाइल आपका तो सबसे बड़ा जो Distraction है वो तो लिखा ही नहीं मैंने, ठीक है। तो आपको मोबाइल से भी बच के रहना है और मतलब कि अपने पढ़ाई पे ज़्यादा फोकस करना है। जब आपकी पढ़ाई हो तो उस समय अपने मोबाइल को आप फ़्लाइट मोड में डाल दीजिए अगर आप घर पे रहते हैं तो, ठीक है। अगर आप स्टूडेंट हैं तो आप साइलेंट मोड पे डाल दीजिए या वाइब्रेशन में डाल दीजिए, do not disturb में डाल दीजिए। अपने मम्मी पापा और जो ज़रूरी लोग हैं उनका ही बस कॉल आए, है ना। बाकी आलतू फालतू दोस्त लोग का घूमने घामने के लिए, चाय पीने के लिए, ये सब के लिए टाइम वेस्ट आप मत करिए। जब पढ़ाई करिए तो एकदम study करिए डिसिप्लिन के साथ, वो सबसे इम्पॉर्टेंट होता है।
One eternity later.
और ऐसे ही study से रिलेटेड आपको अगर कोई प्रॉब्लम है या किसी टॉपिक के ऊपर स्पेसिफिक वीडियो चाहिए तो आप हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए। तब तक के लिए दोस्तों पीस आउट।